हीट स्ट्रोक या लू लगना, ये एक बहुत ही आम सी समस्या है। बढ़ता हुआ प्रदूषण और जो एटमॉस्फेरिक चेंजेस हमें देखने को मिल रहा है, स्पेशली जो मेट्रो सिटीज़ हैं, इनमें ये जो एक सन स्ट्रोक का प्रकोप है, इससे हमें सामना करना पड़ रहा है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं dr arpana और आज हम लोग बात करेंगे कि हीट स्ट्रोक या सन स्ट्रोक के वजह से जो समस्याएं होती हैं या लू लगने से हम अपना बचाव कैसे कर सकते हैं, स्पेशली homeopathy की दवाओं से। अगर आप लोग मेरे चैनल में नए हैं, पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हैं, तो वीडियो को देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को अवश्य प्रेस कर दें ताकि आप अपडेटेड रहें। आप मेरे साथ सोशल मीडिया में भी कनेक्ट हो सकते हैं, फेसबुक में कनेक्ट हो सकते हैं, इंस्टाग्राम में मुझे फॉलो कर सकते हैं, ट्वीट कर सकते हैं, हमारा एक्सक्लूसिव टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां आपको लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन सबसे पहले मिल सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक, लू लगना और हमारी homeopathy की दवाइयाँ। तो दोस्तों, लू लगना या हीट स्ट्रोक, sun stroke, ये एक प्रकार की हीट इंजरी है। तो बहुत ज़्यादा जब हीट का एक्सपोजर होता है या सडनली हॉट और ह्यूमिड कंडीशन में आपका एक्सपोजर होता है या बहुत टाइम तक आप धूप में फिजिकल एक्सर्शन कर रहे हैं, आपके शरीर में पानी की कमी है, पानी आप कम पी रहे हैं, डिहाइड्रेशन हो रहा है, या हो सकता है आपको कोई और बीमारी हो, जैसे लिवर संबंधित बीमारी हो या किडनी की बीमारी हो, हार्ट की बीमारी हो, कोई पेट संबंधित बीमारी हो, तो जो लू लगना है या ये जो सन स्ट्रोक है या हीट स्ट्रोक है, इसके लक्षण आप में ज़्यादा आ सकते हैं। तापमान का बढ़ना, आपका मुंह सूखना, डिहाइड्रेशन होना, चक्कर आना, ड्राउजी फील होना, ऐसे लक्षण दिख सकते हैं। सर में भारीपन होना, ऐसे लगना कि एकदम से चेहरा बिल्कुल रेड हो गया, सर एकदम से दर्द हो रहा है, दर्द से सर फट जाएगा, ऐसे लक्षण भी देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों, सनस्ट्रोक या हीट स्ट्रोक से बचाव के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आपके शरीर में डिहाइड्रेशन नहीं हो, पानी पर्याप्त मात्रा में पीना है। हमारे जो भी समर फ्रूट्स होते हैं जिनका वाटर कंटेंट बहुत अच्छा है, जैसे वाटरमेलन है, तरबूज है या मस्क मेलन यानी खरबूजा है, ऐसे फलों का ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करना, नारियल पानी पीना, नींबू पानी पीना, शिकंजी पीना, ये सब बहुत ज़रूरी है अपने बॉडी में जो वाटर लॉस हो रहा है उसको नियंत्रण में रखने के लिए, इलेक्ट्रोलाइट्स का इम्बैलेंस बॉडी में नहीं हो, इस चीज़ के लिए।
तो चलिए अब जानते हैं कुछ हमारी ऐसी बेहद उपयोगी homeopathy की दवा जो आपको मदद कर सकती है सन स्ट्रोक या हीट स्ट्रोक से बचाव में। हमारी सबसे पहली मेडिसिन है glonoine. glonoine में हम देखते हैं कि सडनली जो ब्लड है या खून है वो रश हो जाता है आपके सर पे, चेहरे पे, चेहरा और सर एकदम से रेड हो जाता है, एक भारीपन का महसूस होता है, सर में एक आपको पल्सेशन का फीलिंग होता है। ऐसे में glonoine मेडिसिन आपको मदद कर सकती है। अगली हमारी दवा amyl nitrosum. Amyl nitrosum में हम देखते हैं सन स्ट्रोक या हीट स्ट्रोक के साथ साथ आपको दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है, पैल्पिटेशंस होने लगते हैं, तो ऐसी स्थिति में amyl nitrosum medicine आपको मदद कर सकती है। अगली दवा हमारी belladonna. belladonna एक बहुत ही यूज़फुल मेडिसिन जब हम देखते हैं कि आपका चेहरा बिल्कुल रेड हो गया है, सर में भारीपन है और इसके साथ साथ फोटोफोबिया, आपको लाइट से दिक्कत हो रही है, आपको बाहर ब्राइटनेस से प्रॉब्लम हो रही है, सर में दर्द हो रहा है बहुत ज़्यादा, ऐसा मन कर रहा है कि बिल्कुल चुपचाप लेटे रहे, तो ऐसे में हमारी दवा belladonna बेहद हेल्पफुल है। दोस्तों नेक्स्ट हमारी मेडिसिन है natrum carb. Natrum carb दवा जब टेम्परेचर का सडनली ऐसा चेंज होता है या आप फिजिकली एग्जर्ट कर रहे हैं धूप में, इसके बाद आपको ऐसी समस्या होती है, एग्जर्शन से प्रॉब्लम आपको ज़्यादा होती है, तो ऐसे में natrum carb medicine यूज़ कर सकते हैं। तो जिन लोगों को हमेशा सनस्ट्रोक की प्रॉब्लम हो जाती है या हर मौसम में जब गर्मी बहुत ज़्यादा तेज़ होती है तो तकलीफ़ होती है, ऐसे में natrum carb एक बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। दोस्तों नेक्स्ट हमारी मेडिसिन है gelsemium. तो सर में एक हल्कापन का महसूस होना, चक्कर आना, सर घूमना, ऐसा लगता है जैसे कि बहुत ज़्यादा वीकनेस का महसूस हो रहा है, पूरा टाइम बस रेस्ट करे, लेटे रहे। जब ऐसी एक ड्राउजीनेस की फीलिंग होती है, वर्टिगो की फीलिंग होती है, आंखें खोल ही नहीं पा रहे हैं, ऐसा लगता है आंखें अपने आप बंद हो रही है, इतना ज़्यादा वीकनेस और एग्जॉशन का महसूस हो, तो gelsemium मेडिसिन का प्रयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी हमारी कुछ दवाइयाँ जो हीट स्ट्रोक या sun stroke या लू लगने में बेहद ही उपयोगी है। मैं उम्मीद करती हूँ अभी जो इन्फॉर्मेशन मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया सन स्ट्रोक या हीट स्ट्रोक के बारे में, आपने इसको पसंद किया है तो वीडियो को अवश्य शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ, ताकि बाकी लोग भी अपना बचाव कर सके, सन स्ट्रोक से अपना बचाव कर सके, जो ज़रूरी स्टेप्स है उनको फॉलो कर सके, जिससे आप अपने आप को हीट इंजरी से सेफ गार्ड कर सके। अगर आप चाहते हैं मेरे से अपॉइंटमेंट लेना, आप जा सकते हैं मेरे वेबसाइट dr arpana dot com पे। आप हमारे ऑफिस के व्हाट्सएप नंबर पे व्हाट्सएप के माध्यम से भी मैसेज भेज सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए। Thanks for watching.